आप सभी के अनुमति से आज का ये महत्वपूर्ण प्रेस वार्ता हम आरंभ कर रहे हैं। ये प्रेस वार्ता महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि कल शाम से जिस प्रकार से इस देश में एक डिबेट चल रहा है, खास करके कि क्या अर्बन naxalism एक महत्वपूर्ण विषय है या नहीं, कुछ लोगों की गिरफ्तारी हुई है, क्या ये उचित है कि नहीं, और विशेषतः Rahul Gandhi जी ने जो ट्वीट किया है और ट्वीट करके ये कहा है कि NGO क्या इस देश में एक ही है और उस NGO का नाम आरएसएस है और बाकी NGO उनका क्या होगा। बड़ा आश्चर्य का विषय है कि Rahul Gandhi जी naxalism को NGO मानते हैं। Mister Gandhi considers Naxalism as a NGO. I believe we really need to enlighten Mister Rahul Gandhi. Rahul Gandhi ji के ज्ञान को बढ़ाने की आवश्यकता है। देश में सर्वोपरि कुछ है, सर्वोच्च कुछ है तो देश का संविधान है। लोकतंत्र में संविधान का एक बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है, भूमिका होती है। किस प्रकार से संविधान को बचाया जाए, संविधान पे अगर कोई खतरा आता है तो उस खतरे को किस प्रकार मंडराने नहीं दिया जाए, देश के एकता और अखंडता पर यही संविधान का मूल नीति है, यही संविधान की मूल ध्येय है। इसी संविधान के ध्येय के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। Dissent, not disintegration. Democracy is all about dissent. Yes, the Constitution guarantees the right of dissent and we stand by dissent, but not for disintegration of the land, not for disintegration of the country, not for disintegration of motherland. Bharat के टुकड़े हो इसके लिए हम खड़े नहीं हैं, मनभेद हो ये चलेगा। देखिए, सर्वप्रथम 2009 में उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने कहा था कि Naxalism is the greatest internal threat to India. मैं वो अखबार की कटिंग भी आपको दिखा रहा हूं, मनमोहन जी की फोटो भी देखिए। ये देश के उस समय के प्रधानमंत्री है जिन्होंने कहा था देश को अगर सबसे बड़ा खतरा कहीं से है तो वो naxalism और नक्सलवाद से है। आज दुख का विषय है कि उन्हीं के पार्टी के अध्यक्ष श्रीमान Rahul Gandhi तत्कालीन प्रधानमंत्री और अपने ही पार्टी के डॉक्टर मनमोहन सिंह जी की इस बात से सहमत नहीं है। आज Rahul Gandhi जी नक्सलियों को ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट मानते हैं। जो लोग दूसरों का खून बहाते हैं, क्या वो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं? ये आप सबको सोचना है।
लेफ्ट विंग टेररिस्ट्स और ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट्स, इन दोनों के बीच में फर्क करना राहुल जी को शायद आता नहीं है, मगर राहुल जी और उनकी पार्टी ने जो एक एफिडेविट सबमिट किया था जब यूपीए सरकार में थी, वो एफिडेविट भी हम आपके सामने लेकर आए हैं और कुछ प्रश्नों के उत्तर जो 2013 में लोकसभा के पटल में उन्हीं के मंत्री आरपीएन सिंह जी ने रखा था बतौर एमओएस होम, वह भी हम आपके सामने लेके आए हैं। जो एफिडेविट थी उस एफिडेविट में आपको जान के आश्चर्य होगा कि कांग्रेस पार्टी ने क्या कहा था तब की कांग्रेस पार्टी ने। The activists and the sympathizers of Maoists are making repeated attempts to penetrate into urban areas and are succeeding. Organizations are operating under the garb of human right NGOs. कि ये जो माओइस्ट ऑर्गेनाइजेशन है ये NGOs के रूप में काम कर रही है, ये उस समय की कांग्रेस पार्टी कह रही थी और आज Rahul Gandhi इनके बचाव में खड़े हैं। One of the strategies adopted by Maoists is to mobilize certain targeted section of the urban population through its mass organizations which are otherwise known as front organizations. Front organization होता है इन नक्सलवादियों का, और इन फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन के माध्यम से एक मोबिलाइजेशन शहरी इलाके में भी शुरू करते हैं ये नक्सली। ये उस समय की कांग्रेस पार्टी कह रही है जो Rahul Gandhi मानते नहीं है। Such organizations pursue human rights related issues and are also adept at using legal processes to their benefit. किस प्रकार से लीगल पेचीदगियां जो हैं, जुडिशियल पेचीदगियां जो हैं, उनसे कैसे निकला जाए, इस विषय में भी इन नक्सलियों को बहुत ज्ञान है, बहुत कुछ पता है, इससे बहुत संभल के लड़ना है, ये उस समय की कांग्रेस पार्टी कह रही है, राहुल जी आज मान नहीं रहे हैं। In fact, it is these ideologues who have kept the Maoist government alive and are in many ways more dangerous than the cadres of the People's Liberation Guerrilla Army. Rahul ji की उस समय की पार्टी और उस समय की सरकार कह रही थी कि ये जो अर्बन नक्सल्स हैं, ये जो शहर में फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में बसे हुए हैं, ये ज्यादा खतरनाक है उन लोगों से जो जंगल में गुरिल्ला वॉरफेयर कर रहे हैं। और आज उनको वो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट बता रहे हैं, मानव अधिकार के पुरोधा बताया जा रहा है आज इन लोगों को। बंधुओं, आगे कहते हैं राहुल जी की उस समय की पार्टी, आप सुनिएगा ध्यान से, legal action against these front organisation needs to be initiated. ये जो फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन है और ये जो अर्बन नक्सल्स हैं, इनके खिलाफ कानूनी कार्यवाही होनी चाहिए, लीगल एक्शन होना चाहिए। और जब आज हो रहा है तो सबसे ज्यादा दिक्कत किसी को हो रही है तो उनका नाम है Rahul Gandhi.
आज बड़े दुख के साथ हमें कहना पड़ रहा है कि the Congress party has reached a new low. Congress party अपने आप को खुद ही समाप्त कर रही है। कहां तो एक जमाने में कांग्रेस एक मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी होया करती थी, और आज ये अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर हम कहें कि Congress has reduced itself into a fringe outfit. आज एक फ्रिंज आउटफिट बन गई है, मेन स्ट्रीम पार्टी नहीं रही है। और टुकड़े टुकड़े ब्रिगेड जो है, ये टुकड़े टुकड़े गैंग जो है, जो भारत को तोड़ना चाहती है, उनके साथ खड़ा दिखना चाहती है कांग्रेस पार्टी। जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिस्ट है, ये जो नक्सली हैं, उनके सहायता में कांग्रेस पार्टी आज खड़ी हुई है। Mister Rahul Gandhi, I want to send a strong message to you. The BJP wants to ask you, Naxals are Naxals when you arrest them, but they are human right activists when we arrest them. जब नक्सलियों को आप गिरफ्तार करते हैं, जब आपके समय में, मैं पूरी फहरिस्त दूंगा, जब नक्सलियों को आप गिरफ्तार करते हैं तब वो नक्सली हैं, और जब नक्सलियों को हम गिरफ्तार करते हैं तो वो लोग ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट और मानव अधिकार के लिए काम करने वाले लोग हैं। जो 5 लोग गिरफ्तार हुए हैं, उन पांचों लोगों के इतिहास को हम आपके सामने रखने वाले हैं। पहला व्यक्ति है वारावारा राव। वारावारा राव जी, उनका एक इतिहास रहा है। वारावारा राव जी को जेल हुआ था 2 वर्षों के लिए 80 के दशक में, और चार्जेस क्या लगाए गए थे? चार्जेस लगाए गए थे waging a war and conspiracy against the state of India. Bharat के खिलाफ युद्ध लड़ने के लिए 2 वर्षों के लिए जेल हुई थी 80 के दशक में। उस समय हमारी सरकार नहीं थी। अब उन्हें अरेस्ट किया गया था 1975, 1986 में, और 1986 में जो उनकी गिरफ्तारी हुई थी वो रामनगर कॉन्स्पिरेसी केस में हुआ था और उन्हें भेजा गया था जेल में। 19 अगस्त 2005 में भी उनकी गिरफ्तारी हुई थी आंध्र प्रदेश पब्लिक सिक्योरिटी एक्ट के अंतर्गत, और उन्हें भेजा गया था चंचलगुड़ा सेंट्रल प्रिजन में, जो कि हैदराबाद में स्थित है। ये जो गिरफ्तारियां हुई थी उस समय Bharatiya Janata Party ना तो केंद्र में थी और न राज्य में थी। और मैं उनके इंटरव्यू का कुछ हिस्सा आपको बताना चाहूंगा, वारावारा राव जी का, जिनका इंटरव्यू रेडिफ में छपा था 1997 में। I quote, you can't fight it without taking arms in your hand. आपको अगर लड़ना है तो अपने हाथ में आर्म्स अर्थात वेपन्स लेके लड़ना पड़ेगा।
We achieve more by our boycott election slogans. You can't expose parliamentarianism by becoming part of it. Hindustan में किसी चीज की आवश्यकता है तो पार्लियामेंट सिस्टम को समाप्त कर देने की आवश्यकता है, और ये जो चुनाव हो रहा है उस चुनाव को खत्म कर देना है और उसके लिए हाथ में आर्म ले लेना है। उन्होंने यह भी कहा कि दंडकारण्य में हम गुरिल्ला वॉर जोन्स बना रहे हैं, जहां एक प्लेटून खड़ा किया जाएगा, 200 रेड गार्ड्स, हर प्लेटून में 200 रेड गार्ड रहेंगे और ये हिंदुस्तान में चुनाव प्रक्रिया समाप्त कर देंगे। ये सब उनके इंटरव्यू में कहा गया है और ये राहुल जी के ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं। आप बताइए, ये जो उन्हीं के समय गिरफ्तार हो चुके थे। दूसरे व्यक्ति का नाम है वर्मोन गोंजाल्विस। मैं एक पेपर कटिंग लेके आया हूं, एक नेशनल न्यूज़पेपर का है और ये पेपर कटिंग का डेट है जून 27, 2013। Naxalite Vermon released from central jail. 2013 में हमारी सरकार नहीं थी। 6 साल जेल में रहने के बाद 2007 में गिरफ्तारी हुई थी। 2007 में राहुल जी की कांग्रेस पार्टी की सरकार थी। गिरफ्तारी के बाद 13 में छूटे, अर्थात 6 वर्षों तक 2013 तक वो जेल में रहे। और जब छुटके आए थे तो ये अखबारों ने कैरी किया था कि वो नक्सलाइट आज छुटके आया है। वो ex member of central committee and a former secretary of Maharashtra state Rajya Sabha committee of Naxalites रह चुके हैं। ये कांग्रेस की सरकार ने कहा था उस समय। महाराष्ट्र एटीएस ने उन्हें अगस्त 19, 2007 में गिरफ्तार किया था। क्यों गिरफ्तार किया था? क्योंकि उनके पास एक्सप्लोजिव्स थे। और एंटी टेररिज्म स्क्वाड ने क्या रिपोर्ट दिया था? वो हमारी सरकार नहीं थी, वो सरकार यूपीए की थी। 9 डेटोनेटर्स, इस व्यक्ति के पास से 9 detonators, 20 gelatin stick, a walkie talkie set, a computer, Naxal literature, ये सब मिले थे। अब डेटोनेटर रख के, जेलाटिन रख के, ये कितने बड़े ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं जिनको Rahul Gandhi जी की सरकार ने 2007 में गिरफ्तार करके 6 वर्षों तक जेल में रखा था। He was convicted in June 2013। Convicted का अर्थ होता है, का माने होता है कि उन्हें दंडित किया गया, दोषी करार दिया गया। 2013 में उन्हें दोषी करार दिया गया और चूंकि उस समय तक वो जेल में पूरा समय रह चुके थे इसलिए वो जेल से बाहर निकले। 7 से केस चल रहा था। और किस लिए दंडित किया गया? Under the Unlawful Activities Prevention Act and Arms Act. उसके बावजूद इनको परेशानी है। गौतम नवलखा, राहुल जी इनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं गौतम नवलखा को। जब उन्हीं की सरकार 2011 में थी तो गौतम नवलखा जब कश्मीर में उतरे थे तो श्रीनगर से उनको वापस भेज दिया गया था कि आप वापस जाइए, लिखित रूप में उस समय इन्हीं की सरकार थी।
फारूक जी के साथ, एनसी के साथ कांग्रेस की सरकार थी, और लिखित में वहां के सरकार ने दिया था कि हम इनको घुसने नहीं देंगे क्योंकि ये कश्मीर को जलाना चाहते हैं। उस समय का भी अखबार लेके आया हूं। और फारूक अब्दुल्ला क्या कहते हैं? फारूक अब्दुल्ला कहते हैं, what does that writer want? ये लेखक क्या चाहता है? टू बर्न कश्मीर, कश्मीर को जलाना चाहता है। Let them burn some other place in India, जाके कहीं और जलाए, कश्मीर को ना जलाए। उस समय जला रहे थे, कश्मीर को तोड़ रहे थे, और आज ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट बन गए। वाह रे Rahul Gandhi, कुछ तैयारी करके Rahul Gandhi बोलते नहीं। गौतम नवलखा, ये सैयद गुलाम नबी फाई जो है, जो सेपरेटिस्टों को सपोर्ट करता है और जो एस्पियोनाज में अमेरिका में गिरफ्तार भी हुआ, जो पाकिस्तान का समर्थक है और जो सेमिनार करता है, उनके सेमिनार में जाके इंडिया के लिए कहते हैं कि कश्मीर में रेफरेंडम होना चाहिए, और कहते हैं कि अगर रेफरेंडम सक्सेसफुल नहीं होगा तो आर्म्ड स्ट्रगल करके कश्मीर को वहां के लोग छीन लेंगे। I know Fai, I have enjoyed his hospitality and my conversations with him. Whatever the nature of funding may be, in my eyes his conviction as Kashmiri remains impeccable. ये गौतम नौलखा कहते हैं। बंधुओं, ये बहुत कम में हमने आपके समक्ष उन तथाकथित ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट जिसको कांग्रेस अपना पुरोधा मानती है, और कांग्रेस के ही जुबानी कांग्रेस ने इनके साथ क्या किया था जब ये लोग गिरफ्तार हुए थे, हमने आपके सामने रखा है। अब मैं एक बहुत महत्वपूर्ण बात आपको दिखाने वाला हूं। ये Government of India, Ministry of Home Affairs, Lok Sabha में स्टार्ड क्वेश्चंस का उत्तर अगस्त 6, 2013 को श्री RPN Singh ji उस समय के MOS home देते हैं। और एक शब्द मैं उसके पेज नंबर 2 से पढ़ रहा हूं, एक वाक्य, The CPI Maoists always target and kill mainstream political personalities whenever they get an opportunity to do so. खुद उस समय कांग्रेस की सरकार लोकसभा में कह रही है कि ये जो CPIM Maoist हैं, इनको अगर मौका मिले तो ये जो पॉलिटिकल पर्सनालिटीज हैं, मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पर्सनालिटीज, उनको मार देते हैं। दो चिट्ठियां हमने देखी है किस प्रकार प्रधानमंत्री जी के ऊपर असैसिनेशन करने के विषय में इन चिट्ठियों में बात हुई। राजीव गांधी जी के साथ जो हुआ है उस विषय को दोबारा करने की बात हुई है। 8 करोड़ रुपए की बात हुई है, 4 लाख फायरिंग राउंड्स की बात हुई है, राइफल्स की बात हुई है। और सिर्फ इसलिए क्योंकि मोदी सरकार पूरे हिंदुस्तान में धीरे धीरे <clears throat> अपने अच्छे कामों के कारण आगे बढ़ रही है, तो किसी भी प्रकार से इस मोदी सरकार को रोकना है, यही उनका ध्येय था।
आप बताइए, प्रधानमंत्री चाहे किसी भी पार्टी के हों, इस देश ने दो प्रधानमंत्री खोए हैं, क्या Rahul Gandhi जी को इतनी भी संवेदनशीलता नहीं है? जब प्रधानमंत्री के ऊपर इस प्रकार की बात होती है, Rahul Gandhi जी वहां आके राजनीति करते हैं, विदेश में जाके ISIS, विदेश में जाके मुस्लिम ब्रदरहुड की बात, और भारत में आके नक्सलियों को बचाने की बात, और यहां आरएसएस को खींच के लाने की जुर्रत करते हैं। Rahul ji, you should answer to these questions. मुझे लगता है देश को यह जानना होगा कि मोदी जी को अपोज करते करते कहीं ना कहीं आज Rahul Gandhi जी आतंकवाद और नक्सलवाद उनका बचाव करने लगे हैं। लोकतंत्र है, जरूर सरकार पे आप हमला बोल सकते हैं, आप डिसेंट कर सकते हैं, मगर राहुल जी उन ताकतों के साथ खड़ा होना जो देश को तोड़ना चाहते हैं, जो देश का डिसइंटीग्रेशन चाहते हैं, those who want to balkanize India, is this the idea of India that Congress carries? यही I am Congress, I am love, यही लव आपका है, love for terrorism and hate for your own prime minister and your own country, hate for your own constitution. इसका उत्तर राहुल जी दे। मित्रों, एक और महत्वपूर्ण विषय आज आया है और वो विषय डीमोनेटाइजेशन का है। जिस प्रकार से आरबीआई की रिपोर्ट आई है और जिस प्रकार से उस पर कांग्रेस पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके लोगों को भ्रमित करने का कोशिश किया है, हमें लगता है कि एक जवाब उनको देना चाहिए। इस देश में इतने वर्षों तक ब्लैक मनी के रूप में एक पैरेलल इकोनॉमी चलती रही और प्रधानमंत्री से लेकर देश के हर काउंसलर तक इस विषय को लेकर वो अवगत थे कि एक पैरेलल इकोनॉमी ब्लैक मनी के रूप में चलता है। There was no one in the political system of the country who did not know that a parallel economy was running as black money. The country for the first time saw a prime minister as Mr. Narendra Modi who could head on take on black money, जिन्होंने काले धन को समाप्त करने के लिए ना केवल संकल्प लिया मगर उसके खिलाफ युद्ध छेड़ दिया। जहां कांग्रेस की सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के कहने के बावजूद भी एसआईटी का गठन नहीं किया, वहीं मोदी सरकार ने 2.5 दिनों के अंदर एसआईटी का गठन किया। आज जो ये बताया जा रहा है कि सारा पैसा तो वापस आ गया, फिर फायदा क्या हुआ? बंधुओं, सरकार ने बिल्कुल डे वन से ही एक बात स्पष्ट रूप से कहा था। सरकार ने कहा था कि अगर सारा पैसा वापस आता है, जो कि हमारा उद्देश्य है, black money should in fact come back to the system so that It finds an address. क्या उद्देश्य होता है ब्लैक मनी? क्या होता है? जिस पैसे पे कर नहीं दिया जाता है, the money which does not pay any tax, the money which has not been taxed, the money which does not carry an address with itself, that is black money. जिस पैसे के साथ एड्रेस का टैग जुड़ जाता है वो ब्लैक मनी नहीं रहता है। जब ये बैंक में पैसा आता है और सिस्टम में सर्कुलेट होने लगता है तो बाध्यतम इस पैसे के साथ एक एड्रेस टैग जुड़ जाता है। And when the address tag is attached to the money, the people who are non-filers of income tax previously, they are left with no option but to pay for what they have earned. बंधुओं, आपने देखा कि 18 लाख अकाउंट्स उस समय स्क्रूटनी के अंडर में आई, उसके ऊपर नजर गई कि इन 18 लाख अकाउंट में से कितना पैसा काला है और क्यों है। जो पैसा, the large amount of money that found its way to the system, in fact gave an opportunity to dissect in detail and investigate into the legitimacy of each currency. और यही अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। A campaign was launched against 3.04 lakh persons who were non-filers of income tax returns but had deposited large value of cash during demonetization period. As a result, returns were filed by 2.09 lakh of such identified non-filers. लगभग 2 लाख से ऊपर लोगों ने इनकम टैक्स देना चालू किया। और बड़ी बात हुई कि फाइनेंशियल ईयर 2017-18 में net collection of direct taxes increased by 18% at a record of 10.03 lakh crore. The collections for financial year 2016-17 were also 14.5% higher than the collection for 2015-16. लगभग 3 लाख से अधिक शेल कंपनीज, इनका पता चला, वो बंद हुए। 50,000 और अभी पाइपलाइन में है। Currency in circulation. The RBI annual report, while mentioning the increase in currency in circulation, had also stated that while the CIC, that is currency in circulation, as on March 31st, 2018, was around 101.8% of its pre-demonetization level, this is in fact around 88% of its underlying 3-year trend had there been no demonetization. अपने आप में ये दिखाता है कि इससे एक बहुत बड़ा इजाफा डिजिटल पेमेंट्स में हुआ है और ये फॉर्मलाइजेशन ऑफ इंडियन इकोनॉमी की ओर एक बड़ा कदम है। देखिए, fight against corruption, fight against naxalism and fight against terrorism is not a all or none phenomena कि आज शुरू हुआ और कल खत्म हो जाएगा। या तो लड़िए या तो नहीं लड़िए।
बिल्कुल पुरजोर तरीके से लड़ना है, and it is an ongoing phenomena. And we would like to congratulate the Modi government that because of the various steps that he had taken, not only the Indian economy is largely formalized, but some of the biggest world organizations like the IMF in the recent reports have categorically said that India, because of the reform, perform, transform policy of Modi government, would be a leading growth global engine for the next 30 years to come. Thank you, friends. Any question?
Sir, दोनों सेक्शन में एक एक सवाल है।
Ji sir.
पहला तो ये है कि कोर्ट की जैसी टिप्पणियाँ आई, क्या आप लोग पार्टी के तौर पे मानते हैं कि गिरफ्तारी बहुत आनन फानन में की गई, इसमें प्रक्रियाओं का पालन नहीं किया गया? दूसरे सेक्शन का ये सवाल है कि इसमें लगातार ये कहा जाता था कि बहुत सारे नकली नोट वगैरह रहे, जिससे नक्सलवाद की कमर टूटी है, आतंकवाद की कमर टूटी है, क्या सारे के सारे पैसे सिस्टम में वापस आ गए? इसका मतलब वो तर्क गलत था।
देखिए, पहले प्रश्न का उत्तर कोर्ट की टिप्पणी के विषय में, the legal process is on. जो कोर्ट का प्रोसेस है वो ऑन है। जब तक इसमें फाइनल वर्डिक्ट नहीं आता है उस पर टिप्पणी करना उचित नहीं होगा। हमारा मुख्य उद्देश्य था कि जिस प्रकार शहरों में भी नक्सलवाद अपना सर उठा रही है और जिस प्रकार Rahul Gandhi झूठ की राजनीति कर रहे हैं उनको एक्सपोज करना, और हमें लगता है हमारे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद Rahul Gandhi जी पूरी तरह से एक्सपोज हो गए हैं कि उनके समय गिरफ्तारी करे तो ठीक, हमारे समय गिरफ्तारी करे तो इमरजेंसी लग जाती है देश में। और जहां तक आपका नोटबंदी के विषय में सवाल है, देखिए आपने naxalism और टेररिज्म के विषय में हमसे सवाल पूछा। आप याद करिए नोटबंदी के बाद दो बड़ी चीज़ें हुई। एक तो जो नक्सल्स थे, सबसे बड़े तादाद में नक्सलियों का अगर आत्मसमर्पण किसी पीरियड में हुआ है तो नोटबंदी के बाद जो काल रहा, कालखंड रहा, that was the time period when the maximum number of Naxalites have surrendered. और आतंकवाद को भी हमने देखा कि एक रिपोर्ट भी आया था कि किस प्रकार काउंटरफीट करेंसी में बहुत बड़ी कमी आने के कारण जो हवाला रैकेटियर्स थे, न केवल कश्मीर के आतंकवाद में अपितु पाकिस्तान में भी एक बहुत बड़ा हवाला रैकेटियर जो कि काउंटरफीट करेंसी में इन्वॉल्व रहता था, उसने सुसाइड तक किया था। उस समय ये रिपोर्ट सारी आई थी। तो स्वाभाविक रूप से ये सारी चीज़ें हुई थी। But I still repeat that as far as fight against black money, corruption, terrorism and naxalism is concerned, it is always an ongoing process. The intent shows the light. जिस प्रकार से ये सरकार लगातार लड़ रही है, अवश्य हर कदम में सफलता इसकी कदम चूम रही है। धन्यवाद।